हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपने pharmacy कंप्लीट कर ली है, चाहे डी फार्मा या फिर बी फार्मा, और उसके बाद आप जो है pharmacy registration certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आपके कौन-कौन से Documents इसमें जो है अप्लाई करते समय अपलोड किए जाएंगे, सारी जानकारी हम आपको देंगे Documents के बारे में। तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जब हमारी pharmacy कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद हमें इस तरह के registration certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया करना पड़ता है, जिसमें बहुत सारे Documents हमारे लगते हैं। तो वो कौन-कौन से Documents लगेंगे उसके लिए हम जो है इसकी ऑफिशियल website पे आ गए हैं Pharmacy Council of India की। जैसे कि आप देख सकते हैं ये Uttar Pradesh Pharmacy Council of India की ऑफिशियल website है। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं लिखा है फार्मासिस्ट कॉर्नर, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है Documents रिक्वायर्ड। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड का करने का ऑप्शन आ जाएगा। फिर इस पर आप क्लिक करेंगे
तो इस तरह से पीडीएफ फाइल डाउनलोड होकर हमारे सामने आ जाएगी, जिसमें सारे Documents के बारे में दे रखा है कि अब जब आप जो है डी फार्मा या बी फार्मा का registration करेंगे तो कौन-कौन से आपके Documents लगेंगे। जिसमें दोस्तों सबसे ऊपर लिखा है फॉर फर्स्ट registration, मतलब जब आप पहली बार registration कर रहे हैं तो सबसे पहले आता है documents marksheet of high school, मतलब आपको हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड करनी है। दोस्तों आपको जो Documents अपलोड करने हैं वो आपके बिल्कुल क्लियर होने चाहिए, साफ होने चाहिए और कलर में होना चाहिए, कहीं से कोई कोना वोना नहीं करना चाहिए। और उसके बाद जब आप हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड कर देंगे उसके बाद आपको मार्कशीट ऑफ इंटरमीडिएट, मतलब इंटरमीडिएट की मार्कशीट अपलोड करनी है। उसके बाद marksheet of diploma degree in pharmacy of all the years, मतलब आपको जो है अगर आपने डिप्लोमा इन pharmacy की है, डी फार्मा किया है तो उसकी मार्कशीट, और अगर pharmacy में बी फार्मा किया है तो उसकी मार्कशीट अपलोड करनी है, वो भी फॉर ऑल द ईयर्स, मतलब इस तरह की मार्कशीट करनी है जिसमें जितने भी आपने साल किए हैं सबके मार्क्स टोटल हों। जैसे मान लीजिए आप ये आपने बी फार्मा किया है तो आपको फाइनल ईयर की मार्कशीट अपलोड करनी है जिसमें पीछे, पीछे के तीन साल के मार्क्स भी हों। और अगर आपने डी फार्मा किया है तो आप सेकंड ईयर की मार्कशीट अपलोड करेंगे जिसमें फर्स्ट ईयर के नंबर भी मार्क्स भी होने चाहिए। तो जैसे आप देख सकते हैं ये एक मार्कशीट है बी फार्मा की, हमारी मार्कशीट है, तो इसमें हम ये अपलोड करेंगे तो इसमें बाकी के तीन साल के नंबर भी ऐड हैं। तो उसके बाद आपको सर्टिफिकेट ऑफ हाई स्कूल, दोस्तों ये सर्टिफिकेट और ऑफ हाई स्कूल ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कि सीबीएसई बोर्ड से आते हैं, जिसने सीबीएसई बोर्ड से जो है हाई स्कूल किया है तो उन्हें मार्कशीट अलग मिलती है और जो है सर्टिफिकेट अलग मिलता है हाई स्कूल का। तो अगर आप यूपी बोर्ड से हैं तो आप जो है इसमें जो है मार्कशीट ही अपलोड कर दीजिएगा, मतलब जैसे आप ऊपर अपलोड करेंगे मार्कशीट हाई स्कूल की, ऐसे ही इस वाले कॉलम में यहाँ पे आपको अपलोड करना है। और उसके बाद सर्टिफिकेट ऑफ इंटरमीडिएट, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, आप सीबीएसई बोर्ड से हैं तो सर्टिफिकेट अपलोड कर देंगे, या फिर इंटरमीडिएट की मार्कशीट ही आप इसमें अपलोड कर देंगे। फिर उसके भी बाद नीचे लिखा है डिप्लोमा डिग्री ऑफ pharmacy और provisional certificate issue from the college showing past diploma degree in pharmacy examination, मतलब अगर आपने डी फार्मा या बी फार्मा कंप्लीट कर लिया है उसके बाद जो आपका कॉलेज है वो आपको एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट देगा। दोस्तों प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी एक डिग्री होती है, तो इस तरह का प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपको कॉलेज से लेना है और इसको भी अपलोड करना है registration के टाइम पे। अगर आप डी फार्मा के कैंडिडेट हैं तब भी आपको ये लेना है और बी फार्मा के कैंडिडेट हैं तब भी आपको ये लेना है। तो ये लेने के बाद ये भी आपको अपलोड करना है। और उसके बाद नीचे सातवें नंबर पे लिखा है practical training certificate of 500 hours from PCI recognised government, semi government and government aided hospital for diploma pharmacy candidate only. मतलब ये सिर्फ डी, डी फार्मा वाले कैंडिडेट के लिए है कि 500 घंटे की ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। जैसे मान लीजिए आपने डी फार्मा कंप्लीट कर लिया तो उसके बाद आपको इंटर्नशिप करनी होती है तीन महीने की, मतलब 500 घंटे की। तो वो आप किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से करेंगे। गवर्नमेंट हॉस्पिटल मतलब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होता है हर डिस्ट्रिक्ट में एक, या फिर जो है दोस्तों आप सेमी गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट मतलब जैसे कि सीएससी वगैरह होती है, मतलब जो ब्लॉक के अंदर छोटे हॉस्पिटल होते हैं गवर्नमेंट, उससे आप कर सकते हैं, या फिर किसी भी गवर्नमेंट एडिड हॉस्पिटल से आप कर सकते हैं। तो इस तरह वो ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होता है, ये अभी आपको अपलोड करना है। फिर उसके बाद आठवें नंबर पे current domicile certificate issue within six month for this is candidate who are passed from outside of UP. मतलब आपको जो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट मतलब मूल निवास जिसे हम स्थायी प्रमाण पत्र बोलते हैं, तो ये भी आपको लगाना है। ये आपको जो है तब लगाना है तब जैसे मान लीजिए आप यूपी के रहने वाले हैं और झारखंड से pharmacy कर रहे हैं तब आपका को ये लगाना पड़ेगा। और अगर आप यूपी के कैंडिडेट हैं और यूपी में ही, यूपी के ही किसी कॉलेज से कर रहे हैं तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं है। मतलब ये उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कि जिनके एड्रेस में अपने यूपी का एड्रेस है, मान लो जैसे मान लीजिए हम, हम यूपी के हैं तो हम अगर बिहार से कर रहे हैं pharmacy तब हमें ज़रूरत पड़ेगी, और हम यूपी के ही किसी कॉलेज से pharmacy करेंगे तो हमें जो है इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करना है और यहाँ लिखा है इशू विद इन सिक्स मंथ, मतलब छः महीने का अंदर अंदर का इशू हुआ हुआ होना चाहिए। मतलब जो आपका सर्टिफिकेट है वो छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट। उसके बाद six coloured passport size photograph. दोस्तों आपको six colour passport size photograph की ज़रूरत है, लेकिन हम आपको बता दें कि ऑनलाइन के टाइम पे सिर्फ एक ही पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ की ज़रूरत होती है। तो आप बिल्कुल साफ फ़ोटो खिंचवाएंगे और आपका रिसेंटली फ़ोटो होना चाहिए, पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए। और उसके बाद आपको यहाँ पे वैसे लिखा नहीं है, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि आपको सिग्नेचर भी अपलोड करना है। सिग्नेचर भी जो है आप अपलोड करेंगे। तो ये सारे Documents आपको स्कैन करने हैं। स्कैन करने के बाद आप इसे जेपीजी में या पीडीएफ में अपलोड कर देंगे और जो है सबमिट कर देंगे फॉर्म, तो आपका जो है registration सक्सेसफुली हो जाएगा। और दोस्तों registration कैसे होता है डी फार्मा या बी फार्मा का pharmacy में, इसके ऊपर हमने वीडियो बना दी है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप जाके देख सकते हैं कि किस तरीके से आप step by step registration कर सकते हैं। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और अब आपको Documents में कोई कंफ्यूजन हो, कुछ समझ में नहीं आया हो, आपको कुछ भी पूछना हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों आपसे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.